आकिर बाइक के डिस्क वेपर छेद के होते हैं और अकभार के नीचे ये चाल रंगीन बिन्दू का मतलब क्या होता है और ट्रेंक के राष्ट डिब्डे में एक्च का मतलब क्या होता है इस तैके फैक्ट जानने के लिए वीडियो के इन्तवत बने गईएगा नमबर 10 बुगाटी कमपनी ने PG कमपनी के साथ मिलकर दुनिया की सबसे हलकी साइकल बनाई है जिसका वजन करीब 5 किलो ग्राम है और 95% हिस्सा कार्बन फाइबर से मिलकर बनाया गया है और यह साइकल दुनिया बर में 695 साइकल ही बीची गई है नमबर 9 पुरी दुनिया में सिंगापूर ही एक ऐसा मात्यदेश है जहां पर खेत एक भी नहीं है नमबर 8 ट्रेन के पिछले हिस्से में बना एक्स का मतलब होता है कि राष्ट वेकर दरसर में यह निसान इस बात को दल साता है कि यही ट्रेन का आखरी डिबबा है और इसके की हुकूमत को रविवार के दिन सब के लिए छुटी गोशिट करनी पड़ी रविवार की छुटी को देकर कई तरह की धार्मिक मानताएं भी मानी जाती है जैसे हिंदु धर्म के हिसाब से हफ्ते की सुलवात सूर के दिन यानी रविवार से मानी जाती है नमबर 6 जपान म जीए थे अंबर फाइव आप अखबार पढ़ते समय ये चार बिन्दी को तो जरूर देखा होगा रेकिन इनका मतलब होता है दरासर में इनका मतलब ये है कि सियोन मेजेंटा यलो एंड ब्रैक है यह रंग इस बात को दरसाते हैं कि किसी भी अखबार की प्रिंटिंग करते स समय ये रंगों का उपियोग किया गया है दरासर में अब आप ये सोच रहे होंगा कि अखबार में सिर्फ ये रंग देखने को नहीं मिलते हैं रेकिन अखबार में ऐसे कई रंग है जो प्रिंट किये जाते हैं रेकिन मेजेंटा यलो ब्रैक सियोन को मिराकर रंग बनाय ज या एक जपान की कम्पनी है जो जिब बनाती है और ये कम्पनी दुनिया की सबसे बड़ी कम्पनी में से एक है नमबर 3 दुनिया का सबसे बड़ा पिज्जा दच्छन अफिका में जोन से बर्ग सहर में बनाया गया था है और इस पिज्जा की गोलाई 37.5 मीटर है इसे 500 किरो आटे और 800 किरो चीज और 900 किरो टुमैटर प्यूवी किया गया था और 8 दिसम्बर 1919 में बनाया गया था और इस से गिनिज बुक आप रिकॉर्ड में भी दर्ज किया गया नमबर 2 अंडा तो सब कोई खाता ही है लेकिन अब बजार में भी साकाहारी अंडे आ गये हैं जो पौधोय पर उगेंगे और ये अंडे एकदम मुल्गी के अंडे की तरह हो और ये बेजिटेरियन अंडर सोयबी के पौधे से बनेंगे और इसे उडेनी यूनियल सिटी के फोर्ड साइंस विवाद से पढ़ने वारे चार रड़कों की टीम ने तयार किया है आपने देखा होगा कि डिस्क ब्रेक पर छेद होते हैं दरसल में इन छेद कम मतलब है कि जब आपकी बाइक पानी से चलती है तो आपका डिस्क ब्रेक गीरा हो जाता है जिससे ब्रेक धीवे रगते हैं लेकिन इन छेदों से पानी आल पाल हो जाता है जिससे ब्रेक बहुत तेज रगते हैं जो आपने वीडियो को यहां तक वाच कर लिया है तो चैनल को सस्क्राइब भी कर दीजिए